आईपियल मैच में विशाखा पटनम में खेले गए आईपियल बारा के अलमीनेटर मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स ने हैदराबाद को दो विकेट से हरा कर कौलिफाई दो में परवेश कर लिया है प्रिथुशा के 56 और रिशोफ पंच के 49 रन के दुफानी पारियों के दम पर दिल्ली कैपिटल्स ने हैदराबाद को हरा दिया इस हार के बाद ही हैदराबाद अब लीक से बाहर हो गई है आईपियल के इत्यास में दिल्ली की प्लेओफ में ये पहली जीत है इस जीत के हीरो रिशोफ पंच रहे जिरो ने 21 गेंदो में नाबाद 49 रनों की पारी खेली इस दिपारी में 5 शक्के और 2 चौके शामिल थे उन्होंने इस पारी के लिए मैन आफ ती मैच के खिताब से भी उन्हें नवाजा गया है वहीं पर बात अगर करें खिताब की तो दिल्ली इस खिताबी जीत से महज 2 मैच दूर है कॉलिपाई 2 में दिल्ली का सामना अब चन्नाई सूपर किंग्स के साथ होगा और इसमें जीतरे वाली टीम 12 माई को मुंबाई इंडियन्स के साथ फाइनल मैच खेलेगी आपको बता दें आखरी ओवर में काफी अच्छा परदर्शन दिल्ली का रहा है और दो विकेट से हैदराबाद को दिल्ली ने हराया जिसमें रिशव पंथ ने तुफाणी पारी खेली है नाबाद रनो से रिशव पंथ ने दिल्ली को जीत दिलाने में अच्छा सा योग दिया है और बता दे 21 गेंदो में 49 रिशव पंथ की उरते बनाए गए हैं और साथी मैन आफ टीम मैच का खिताब भी रिशव पंथ ने अपने नाम किया तो बता दें दिल्ली की फ्ले ओफ में ये पहली जीत है और अब दिल्ली का मुकाबला होगा चन्नाई सूपर किंग्स के साथ उसके बाद दोनों मैसेज जिसकी भी जीत होगी उसका मुकाबला मुंबई इंडियन्स के साथ होगा झाल